नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और आप सभी को मालूम भी होगा कि आपकी कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 आयोजित किए जा रहे हैं और इसमें आप देखेंगे इन्होंने गोल्ड मेडल यानी कि स्वर्ण पदक हासिल किया है। इनका नाम है अचिंता शेउली या सेउली भी इन्हें कह देते हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और आप देखिए इनकी कहानी बड़ी मोटिवेशनल है, आप समझ रहे हैं। तो ऐसे ही लोगों के बारे में हमें पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए। और कुछ पिक्चर है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। और आप देखिए ये पिक्चर भी देख लीजिए, ये कहाँ आयोजित किए जा रहे हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स। तो देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में ये हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से आप लोग यूरोप जाएंगे तो आपको यूनाइटेड किंगडम देखने को मिल जाएगा। लंदन देखिए इसकी राजधानी है। यहाँ आपको बर्गिम, बर्मिंघम एक शहर देखने को मिलेगा, यहीं आयोजित किए जा रहे हैं। और याद रखिए इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में खेल से पूछे जाते हैं कि इस खिलाड़ी का संबंध किससे था, कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ हुए हैं। और पहली बार कॉमनवेल्थ गेम्स 1930 में हुए थे और हर चार साल पर होते हैं। जैसे राष्ट्रमंडल खेल भी इसे आप लोग कह देते हैं, शॉर्ट में आप लोग सी जी एफ भी इसे कहते हैं। और ये अंतर्राष्ट्रीय बहु खेल प्रतियोगिता है और इसमें राष्ट्रमंडल देशों के जो एथलीट होते हैं ना, वो भाग लेते हैं। 2010 में आपको मालूम होगा कि हमारी दिल्ली में आयोजित किए गए थे। कहाँ? दिल्ली में आयोजित किए गए थे। तो ये भी याद रखिएगा। अगर हम लोग अचिंता शेउली के बारे में बात करें तो अचिंता शुली या सेउली का जन्म 24 नवंबर सन 2001 में पश्चिम बंगाल में हुआ था। कहाँ? वेस्ट बंगाल में हुआ था इनका जन्म। और आप देखना चाहें अगर पश्चिम बंगाल को देख लीजिए, या आप देखिए कि ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें पश्चिम बंगाल, इसकी राजधानी कोलकाता है। देखिए इसकी सीमा उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम और असम से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश, भूटान, नेपाल से लगती है। और आप सभी जानते हैं कि यहाँ विधानसभा में आपकी दो सौ चौरानवे सीटें हैं, लोकसभा में बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी सोलह सीटें आपको देखने को मिलेंगी। जब भी किसी खिलाड़ी की बात होती है तो वो जिस भी राज्य से संबंध रखता है तो उस राज्य के बारे में भी एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर रखा करिएगा। और शुली ने वेटलिफ्टिंग में सबसे पहले शुरुआत साल 2011 से की थी, जब उन्होंने एक स्थानीय जिम का दौरा किया और जहां उनके बड़े भाई आलोक ने प्रशिक्षण लिया था। इनके पिता की बात करें तो जगत शुली इनके पिता का नाम और माता जी का नाम है पूर्णिमा शुली। एक गरीब परिवार से, मध्यम परिवार से आते हैं और उनके पिता जगत साइकिल रिक्शा चलाते थे और अपने बच्चों को पालने के लिए एक मजदूर के रूप में काम करते थे।
और अचिंता के पेशेवर प्रशिक्षण लेना आसान नहीं था, और यानी कि आप देखिए कि एक तरह से आप कोचिंग कह लीजिए इसे। 2013 में स्थिति और ख़राब हो गई जब उनके पिता की एक स्ट्रोक में मृत्यु हो गई और जिससे उनका भाई परिवार का एकमात्र कमाने वाला बचा। और वही हाल हुआ कि आप देखिए कि वो कहते हैं ना कि गरीबी में गीला आटा होना। अचिंता शेउली ने अपनी शिक्षा पश्चिम बंगाल की सरकारी स्कूल से पूरी की। उसके बाद वह पूरी तरह से अपने भारोत्तोलन करियर पर ध्यान केंद्रित करने लगे। भार उठाने का काम आप लोग देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। और अचिंता की माँ पूर्णिमा ने भी परिवार का पेट पालने के लिए छोटे मोटे काम किए। और यह उस समय था जब उन्होंने 2012 में एक डिस्ट्रिक्ट मीट में रजत पदक जीतकर स्थानीय स्पर्धाओं में भाग लेना शुरू किया था। और शेउली ने अपनी शिक्षा पश्चिम बंगाल से ही पूरी पूरी की हुई है। अगर हम लोग इनके करियर की बात करें ना, तो आप देखेंगे कि इनका करियर आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के ट्रायल में चुना चुने गए पहले, और जहां इन्होंने 2015 में दाखिला लिया और उनके बेहतरीन प्रदर्शन ने उन्हें उसी वर्ष भारतीय राष्ट्रीय शिविर में शामिल होने में मदद की। फिर आप देखेंगे 2016 और 2017 में आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट में अपनी ट्रेनिंग करनी जारी रखी इन्होंने, और साल 2018 में इन्होंने राष्ट्रीय शिविर में दाखिला लिया और अभी तक वह वहीं से अपनी वेट लिफ्टिंग की ट्रेनिंग ले रहे हैं। और वह साल 2015 में सुर्खियों में तब आए जब उन्होंने कॉमनवेल्थ यूथ चैंपियनशिप में छप्पन किलोग्राम स्पर्धा में रजत पदक अपने नाम किया था। वह बाद में उनहत्तर किलोग्राम स्पर्धा में चले गए और 2018 में एशियाई युवा चैंपियनशिप में इन्होंने रजत पदक हासिल किया था। साल 2018 में युवा भारोत्तोलक के लिए एक यादगार वर्ष साबित हुआ, जिसने जूनियर और सीनियर कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में 2018 में स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल हासिल किया था। और साल 2019 में एस ए एफ खेलों में विजयी होने के साथ ही ये इन्होंने एक और स्वर्ण गोल्ड मेडल हासिल किया। और उस समय आप देखेंगे कि अठारह साल की उम्र में 2019 में सीनियर नेशनल में भी इन्होंने स्वर्ण हासिल किया, गोल्ड मेडल। और कोविड नाइन्टीन महामारी लॉकडाउन के बाद युवा खिलाड़ी ने 2021 में कॉमनवेल्थ सीनियर चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक का दावा किया और उसी वर्ष जूनियर विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक अपने नाम किया था। और कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इन्होंने 313 किलोग्राम भार उठाकर राष्ट्रमंडल खेलों में भारत के लिए तीसरा स्वर्ण पदक हासिल किया हुआ है। आपने देखा होगा सबसे पहले किसने हासिल किया था, मीराबाई चानू के नाम सुने होंगे आप लोग। फिर दूसरा आप देखिए कि जेरेमी लाल रेनुंगा ने, और तीसरा इनके द्वारा अचिंता शेउली के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया। तो बाद में क्या करेंगे हम लोग की एक ओवरव्यू ले लेंगे सभी खिलाड़ियों के बारे में, इस गेम के बारे में, क्योंकि आप देखते होंगे कि आपकी परीक्षाओं में इस गेम से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन जो गोल्ड विजेता है उनके बारे में हम लोग उनकी Biography भी कवर कर लेंगे।